नमस्कार हिमाचल बुलिटन में आपका स्वागत है पेश है आज के समाचार मुख्यमंत्री शुईजायराम ठाकुर ने आज संजौली धली बाइपास के समीब 18 करोड रुपे की लागत से बने हैलिपोर्ट का लोकारपन किया मीडिया से समवाद करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि इस पर योजना के निर्मान के लिए केंद्र सरकार ने स्वदेश दर्शन कारिकरम के हिमालियन सरकिट के अंतरगत 12 करोड 13 लाग रुपे और केंद्र सरकार की उडान 2 योजना के तहत 6 करोड रुपे प्रदान किये है उन्होंने कहा कि इस हैलिपोर्ट से ना केवल प्रदेश में आने वाले प्रियटकों को सुविधा मिलेगी बलकि IGMC के समीब होने से इसका उप्योग अपातकालित सेवाओं में भी प्रभावी रूप से किया जा सकेगा अपना जो हैलिपोर्ट की जो जरूरत थी उसको पूरा किया से और उसके साथ साथ में जितने भी हमारे जो टूरिस्ट बाहर से आ रहे हैं खास्तोर से जो हमारे उडान टू के अंत्रिकत आ रहे हैं तो जूपर हट्टी यहां से लगभग एग घंटे का सफर लगता है हैलिपोर्ट में सभी प्रकार की आधुनिक सुविधाएं जैसे रिसेप्शन काउंटर, हैलिपोर्ट प्रबंधक कार्याले, टिकट काउंटर और वी आईपी लाउंज आधी शामिल हैं उन्होंने कहा कि हैलिपोर्ट में यात्रियों की आगमन के लिए पोराटा, कैबिन की सुविधा, पचास वहनों के लिए पारकिंग, हैलिकॉप्टर के लिए डेक और सेफटी नेट भी हैं उन्होंने कहा कि यह हैलिपोर्ट दस दशमलव तीन बीगा भूमी के एक शेत्र में फैला है तथा भीती चित्रों द्वारा, इसका सौंदरी करण किया गया है यह हैलिपोर्ट CCTV वनिगरानी तंत्र से पुर्ण रूप से युक्त है उन्होंने कहा कि केंदर सरकार की उड़ान दो यूजना के तहट बद्दी, रामपूर तथा मंडी में भी हैलिपोर्ट का निर्मान किया जा रहा है मोख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश सरकार केंदरिय परियटन तथा नागरिक उड़यन मंत्राले को रिकॉंपियो, चमबा, डलहौजी, जंजहैली, जुआला जी आदी में नए हैलिपोर्ट के निर्मान के लिए शिगर प्रस्ताव भेजेगी जिससे इनक्षेत्रों में परियटन गतिवीधियों को प्रुच्छा हन विलेगा शुई जैराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश में मोख्या प्रेटन गनतव्यों से जुड़े राज़्ट्रे उचमार्गों की फोर्ड लेनिंग के साथ साथ हवाई यातायात सुविधा पर विशेश बल दिया जा रहा है वर्तमान में प्रदेश में 64 हैलिपैड है तथा प्रदेश सरकाद द्वारा 38 नए हैलिपैड का निर्मान कार्य किया जा रहा है मुख्यमत्री ने कहा कि हैलिपोर्ट तथा हैलिपैड निकट पविश्य में परियतन, कनेक्टिविटी तथा अपातकालिन परिपेक्षे से लाभकारी सिद्ध होंगे उन्होंने कहा कि इससे राहत एवं बचावकारियों के दोरान तथा आपातकालिन सिती में रोगियों को पड़े अस्पतालों में ले जाने में भी सहायता मिलेगी हिमाश्र पदेश में हैलिपोर्ट परियतन तथा आर्थिक गती वीदियों को बढ़ावा देने में वर्दान सिध्ध होंगे मुख्यमंत्री शुईजाराम ठाकुर ने आज पत्रकार वारता के दौरान प्रधान मंत्री के विगत दिनों पंजाब दोरे के दौरान हुई सुरक्षा चूक की कड़ी निंदा की उन्होंने दोशियों के खिलाफ कड़ी कारवाई की मांग की मुख्यमंत्री ने कहा एक व्यवस्ता के अनुसार जब प्रधान मंतिजी का किसी परदेश में आने का कारेक्रम होता है और उनके कारेक्रम की सारी रूप रेखा जो पीमों के माधियम से कॉम्मूनिकेट स्टेट को की जाती है परदेश सरकार की ये जिम्मेबारी बनती है कि उस दौरान सारी मुवमिट के दौरान और कारेक्रम स्थल पर और कारेक्रम स्थल के परशात जब तक पधान मंतिजी बापिस रवाना नहीं होते हैं तब तक के लिए सुरक्षा की सारी जिम्मेबारी परदेश सरकार के उपर चाहे वो रास्ते में रूट की है चाहे रास्ते में रूट के अतिरिक्त सवस्थल की है और चाहे वो मंच की है लेकिन विचित्तर परस्थिती हमने तब देखी जब प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी जी का कारेक्रम जिसमें minute to minute जो है वो communicate state government को किया गया था और प्रधान मंत्री जी अपने उस scheduled प्रोग्राम के तहत क्योंकि मौसम खराब था मौसम खराब होने की बज़ा से प्लैन वन से प्लैन टू में उनका वो प्रोग्राम थोड़ा चेंज हुआ और सड़क मारग से फिरोजपूर के उस कारेक्रम के लिए जहां उद्गाटन होने थे शिलानयास होने थे जहां एक सभभ भी आयुजित की लिए थी उस कारेक्रम में भाग लेना था लेकिन एक बहुत बड़ी चूक प्रधान मंत्री जी की सुरक्षा में पूरे देश और दुनिया ने देखी कुछ ऐसे लोग कहने के लिए तो उपयोग वो किसान का करते हैं लेकिन उसमें जो प्रधर्शनकारी थे वो एक तरह के जो रैडिकल ग्रूप्स हैं और उन प्रधर्शनकारी उने रास्ता रोक करके प्रधान मंत्री जी के कारकेट को आगे बंडने नहीं दिया पंजाब के मुख्य मंत्री चरण जीशिक चन्नी को काईदे से उस कारेकरम में प्रधान मंत्री जी के अगवाई करने के लिए वहां पर पहुंचना चाहिए था लेकिन कहा उनने कि वो किसी कोवीट के पेशन्ट के संपर्क में आये हैं इसलिए उन्हें अपने आपको आइसोलेट किया है लेकिन उसके पश्चात भी जहां उनको संपर्क करने की कोशिश की फोन के दवरा तब भी उन्हेंने जबाब देना उचित नहीं समझा एक परतिष्ठित टेलिविजन चैनल के स्टिंग ओपरेशन के माध्यम से अब इस सारे घर्णक करम की पोल खुल गई है पिछले कल गैरा जनवरी को रात में पधान मंत्रिशी निरेंद्र मोदी जी की सुरक्षा के साथ किये गए खिलवाड और इरादतन चूक पर नीजी चैनल की इन्वेस्टिगेटिव टीम ने कुछ बहुत बड़े खुलासे किये जो कि कई तरह के स्वाल उत्पन करते हैं और भारती जनता पार्टी जिसको पहले दिन से ही कह रही थी कि पांच जन्वरी को ये घटनकरम एक साजिश के तहत हुआ है हमारा ये मानना है कि यह कोई सयोग नहीं बलकि एक खुनिस साजिश का एक रूप था और हमारा ये भी मानेता है कि आचानक नहीं बलकि ये सब आईउजी थी था और हमारा ये भी माननेता है कि ये कुद्रती नहीं बलकि एक कॉंसिप्रेशी थी और हमारा ये भी मानना है ये स्पॉंटेनियस नहीं था बलकि ये स्पॉंसर्ड था और आज मैं इस बात को आपके सामने विशेश तोर से अपनी बात कहने के लिए इसलिए आया कि सिस्टिंग ऑपरेशन मेंजो एसेचो और जो डी एसपी सी आईडी जिन जिन लोगों ने भी उनको सुना है चैनल पर उनको सारी घटना की साजिश का अंदाज़ा सहज रूप से लग सकता है दोनु का कहना है कि उन्हें उन्हें पधान मंत्री के रूट पर होने वाले रुकावट को लेकर पहले से ही जानकारी थी इस जानकारी को दोनुने ही अपने आला अधिकारियों से समय रहते सांज़ा कर लिया था जानकारी सांज़ा करने के बाबजूद भी आला अधिकारियों ने इन जानकारियों को नजर अदाज किया और बहुत हलके में लिया कोई एक्शन नहीं लिया ये वाक्य दरशाता है कि परदान मंतिजी की सुरक्षा में पंजाब सरकार ने बहुत बड़ी चूक की है और मैं समस्ता हूं की चूक ही नहीं बहुत बड़ी एक लापरवाही और मिली भक्ति की साथ की है पंजाब पूलिस साभ बता रही है कि उन्हें उपर से यानि कि पंजाब सरकार से कुछ भी नहीं करने के निर्देश थे रास्ता चाहे रोक दिया जाए चाहे वहाँ जो इकत्रित लोग है वो कुछ भी करें लेकिन उनको रोकने के लिए कोई भी कारेबाई पंजाब की पूलिस नहीं करेगी ये आदेश पंजाब की सरकार की ओर से वहाँ पर थे और हम इन बातू को अगर देखे तो ये सारे तत्थ है जो है वो कॉंग्रेस की सरकार के सारी फोर खोलती है और ये कनाईविंस के साथ जो है वो जिस परकार से वहाँ पर इस घटना को अंजाम देने की कोशिश हुई उसके हम कड़े शब्दू में निंदा करते हैं मित्रो नरिंदर मोदी जी हमारे देश के परधान मंत्री है लेकिन इसके साथ साथ में इस बात को भी हमको समझना होगा कि परधान मंत्री के साथ साथ में निंदर मोदी जी आज विश्ओ के सबसे लोग प्रियनेता है और विश्ओ के सबसे मजबूत नेता है और उनकी सुरक्षा में इस प्रकार से परदेश पंजाब प्रांत की जो सरकार का कॉंग्रेस पार्टी की सरकार का जो रवईय रहा ये बहुत दुरभाग्यपूर्न है और हम उम्मीद करते हैं हमें पूरा भुरोसा है चांपूरा देश द्रिंदर मोदी जी के इस दौर के साथ भावनात्वक दिश्टी से उनके साथ खड़ा हुआ है अनेक स्थानों पर लोग अपने अपने स्तर पर बविंज संगठन जो है उनके लिए प्रात्ना कर रहे हैं उनके सुरक्षा के लिए उनके जीवन के लिए उनके आयू दिरगायू हो उसके लिए प्रात्ना कर रहे हैं वहां भारती जनता पार्टी की ओर से भी पूरे देश्वर में ये जो घटना करम पंजाब में घटित हुआ अप धान मंतिजी के सुरक्षा के समंदित इसको लोगों के सामने ठेक परकार से सही रूप में प्रस्तूत किया जाए इसमें कोई कमी नहीं छोड़ेगी मुख्यमंत्री श्विजाराम ठाकुर ने लोड़ी के अफसर पर प्रदेशवासियों को शुब कामनाई दी हैं मुख्यमंत्री ने अपने संदेश में कहा कि यह उत्सफ हमें अपने प्रियजनों एवं मित्रों के साथ खुशियां बांटने का अफसर प्रदान करता है जो आपसी भाईचारे को और सुद्रिट करता है उन्होंने कामना की कि यह उत्सफ प्रदेशवासियों के जीवन में खुशहाली तथा सम्रिधी लाएगा हिमाचल बुलिटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल आई पी आर हिमाचल फॉलो करें ट्विटर एट DPRHP लाइक करें फेस्बुक पेज इंफर्मेशन और पॉबिक रेलेशन्स देपार्टमेंट हिमाचल प्रदेश विजिट करें वेबसाइट www.himाचलpr.gov.in इस संक में इतना ही कल फिर होगी मुलाकात दीजे इजाजत नमस्कार